हेलो फ्रेंड्स, वेलकॉम टू दोनाचार जविकासन श्टाडी, फ्रेंड्स इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, म्यात हैं डिजिनिंग का जो की पी यूए टी सीरीज का ये पार्ट वान रहेगा, इसमें हम जो की प्रिवेशर का एक वेसर अब को डिस्कस करेंगे, जो क क्या हम एक जो का यें तो लाइक करें, आपके दोस्तों के साथ जरूर स्यार करेंगे, तो छिलिए स्टार्ट करते हैं, तो दोस्तों यह जो कि आपका रहेगा, चनल का मोटो रहेगा, All you need is to believe yourself, आपको खुद से विश्वास करना बहुत ही जरूरी है, तो दोस्तों आज का जो के first question रहेगा in a certain code Sikkim is written as THLJJL how is training written in that code Sikkim को एक code दिया गया है ओके तो इस तरीके से training को किस तरीके से आप code दे सकते हो तो पहले यहाँ पर आपको देखना होगा Sikkim को किस तरीके से यह code मिला है ओके दोस्तों तो पहले यहाँ पर हम लिख लेते है Sikkim तो इसके नीचे ही इसका code को हम लिख लेंगे जो कि इसका code है THLJJL तो यहाँ पर आप देख सेखते हो कि alphabet जो कि यहाँ पर आपका coding का आएगा तो यहाँ पर आपको उसका position पता होना चाहिए किस position में है S का जो कि आपका position होगा alphabet S alphabet का जो कि position है यहाँ आपका 19 number में है और T जो कि यहाँ पर आपका 20 number में है तो यहाँ पर आपका देख सेखते हो S से T हो रहा है तो यहाँ पर आपका plus 1 हो रहा है तो इस तरीके से I का यहाँ पर हम देखेंगे तो यह आपका 9 में है और H का जोगी यहाँ पर आपका रहेगा यहाँ आपका 8 में है तो यहाँ पर आपका minus 1 का हो रहा है ओके तो इस तरह के से यहाँ पर आपका K से L हो रहा है K के यहाँ पर आपका रहेगा क्या होगा 11 होगा और L का जो कि यहाँ पर आपका है 12 है तो यहाँ पर आप देखें तो plus 1 हो रहा है के से L होगा तो यहाँ पर आप देखें तो plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 तो इस तरीके से यह आपका चल रहा है इसका code किया गया है तो इस तरीके से training को यहाँ पर हम लेखेंगे plus 1 and minus 1 का यह आपका सब कुछ चलेगा तो पहला ज्योंकि ा आलफाबेट ज्योंकि आपका T है तो T से plus 1 करने से यहापर आपका क्या आजाएगा U आजाएगा T का ज्योंकि आपका kode रहेगा 20 है ओके तो तो R का यहापर Q है, ओके next यहांपर आपका रहेगा A, तो A से यहांपर आपका plus 1 होगा, तो A क्या है, 1 है तो plus 1 करने से क्या हैगा, 2 आ जाएगा, तो यहांपर आपका B आ जाएगा Q, U, Q, B हो जाएगा next यहांपर आपका I, तो I से यहांपर आपका minus 1 होने वाला है i का जो की position 9 है आपका b है इसके बाद जो की आपका s आजाएगा तो next जो की आपका n है तो n का number क्या है जो की हाँ पर आपका 14 है तो 14 से plus 1 करने सी क्या आजाएगा 15 आज़ेगा 15 का position जो कि यहाँ पर आपका रहेगा O रहेगा ओके तो यह हो गया U Q B H O तो यहाँ पर आप option के हिसाब से देख सेखते हो कौन सा जो कि option यहाँ पर आपका आ जाएगा ओके यहाँ पर हम देखेंगे तो U Q B H O तो यह आपका सेम है सब कुछ option A में सेम है यह आपका option B कट गया option C भी कट गया option D भी कट गया तो देख सेखते हो यह आपका option A यहाँ पर आपका सही होगा ओके दोस्तों यहाँ पर आपका जो कि है option A यहाँ पर आपका सही हो जाएगा U Q B H O तो इसको आप सभी का यहाँ पर आप पोजिशन चीक करके कर सेकते हूँ यहाँ पर आपका राइड अंसर है नेक्स यहाँ पर है Select a figure from the four alternatives which would complete the following pattern X तो X के जगा यहाँ पर आपका कौन सा होगा ओके तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सेकते हो friends जो कि यह आपका white ओके यहाँ पर आपका white है black है white black white black तो यहाँ पर आपका पहले आगा white पला आजाएगा तो इस तरी के से आप देख सेकते हो यहाँ option number one याँ इसका आपका sensor हो जागा बहुत ही easy question है friends यहाँ next यहाँ पर आपका रहेगा देख सेकते हो when diagram का है teachers teacher, college and students these words are related in some way the relationship among the words can be best represented by one of the following diagram तो यहाँ पर आपको teacher, college and students को diagram के साबस यहाँ पर आपको बताना है तो यहाँ पर हम देखेंगे तो college के अंदर क्या आजाएगा यहाँ आपका college हो गया okay, और यहाँ पर आपका teacher आजाएगे okay, तो इस तरह के से जूकिए आपका रहेगा, यह आपका जूकिए answer रहेगा फ्रेंस, यह option number one होगा college के अंदर सब को जाएगे teacher and students right next जूकिए आपका coding से है in certain code DEAF is written as 3587 FILE is written as 7465 इस तरह के से IDEL को यहाँ पर आप किस तरह के से लिख सकते हो तो दोस्तों यह बहुत easy question है यहाँ पर आप देख सेकते हो पहले हम पर आपको दिखा देते है okay, तो यहाँ पर आप देख से हो DEAF तो DEAF को लिखा गया 3587 तो इसके नीचे आप लिख सकते हो okay, इसके बाद जो कि यहाँ पर आपका रहेगा FILE तो FILE का code यहाँ पर आपका क्या आजाएगा यहाँ पर हम आपको दिखा देते है FILE FILE के नीचे यहाँ पर आप लिख सकते हो 7465 तो इसका जो कि code हो जाएगा तो इस तरह के से IDL के यहाँ पर आपको ढूणना है तो I का यहाँ पर आपका code क्या आजाएगा देख से तो यहाँ आपका second position में है तो इसका जो कि second position 4 है तो I का code आगया 4 D क्या क्या आजाएगा यहाँ पर आप देख से तो D यहाँ पर first है यहाँ पर आपका 3 होगा तो यह आपका आ जाएगा 4, 3, E का क्या हो जाएगा इसके पाँ जो कि आपका 5 है 4, 3, 5, A का क्या हो जाएगा यहापर आप देखेए तो 8 हो जाएगा L का क्या हो जाएगा यहापर आप देखेए तो L, L जो कि है 3 है यहापर आपका 6 तो इसका जो की देख सेखते हो 43586 यहां पर जो की अंसर हो जाएगा 43586 option number यहां पर आपका C option number C जो की यहां पर आपका right answer हो जाएगा friends बहुत easy question है यह next जो की यहां पर आपका रहेगा find out the missing item from the following तो यह यहां पर आप questions mark दिया गया है इसकी यहां पर आपका क्या होगा जो कि same same position का, तो इस तरीके से यहाँ पर हम देखेंगे, तो first number से minus 1 करने से आपका 6 आ जाएगा, 8 से minus 1 करेंगे तो 7 आ जाएगा, 9 से यहाँ पर आपका 8 आ जाएगा, 6 से यहाँ पर minus 1 करने से 5 आ जाएगा, तो इसका देख सेक तो 6785 इसका जो की आपका answer हो जाएगा friends तो option number यहाँ पर आप देख सेक तो 6785 option number यह इसका right answer हो जाएगा friends ओके next question जो की है यहाँ पर आपका direction से यहाँ पर आपका question है a man is facing towards west and turns through 45 degree clockwise again 180 degree clockwise and then turns through 273 anticlockwise in which direction is he facing now ओके तो यहाँ पर आपको जो की direction थोड़ा सा जानना होगा पहले हम आपको direction किस तरी किसे यहाँ पर लिखा जाता है पहले आपको दिखा देते है friends तो यह आपका है यह आपका रहेगा इस तरी किसे हम direction पहले आपको लिखना होगा यह आपका हो जाएगा east west उपर वाला यहाँ पर आपका north और नीचे वाला यहाँ पर आपका south हो जाएगा तो यहाँ पर question आपको पढ़ना होगा next यहाँ पर आपको बोला गया है a man is facing towards the west तो यह man जो है यहाँ पर आपका इस position में है औके और यह देख रहा है कि west के तरफ देख रहा है तो west के तरफ जब देखेगा तो उसका जो कि right hand कहां आ जाएगा यह आपका right hand हो जाएगा यह आपका left hand हो जाएगा okay turns through 45 degree and turns through 45 degree तो यह आपका 45 degree turns करेगा clockwise तो यह आपका clockwise होगा okay यह आपका clockwise direction होगा और इसके जो कि opposite वाल होगा यह आपका anti-clockwise हो जाएगा तो यह clockwise गुमेगा तो इस तरफ किसे जाएगा तो right hand में जाएगा तो यहाँ पर आप देखेगे तो 45 degree तो यह आपका सब कुछ 90 degree है तो इसका जो कि आधा हो जाएगा 45 degree यह turn किया clockwise में ओके नेक्स जो कि आपका रहेगा एगेन 180 degree clockwise तो फिर इसी direction में ही जाएगा 180 degree तो इसका जो कि है opposite किया जाएगा यह आपका 180 degree मतलब इसका यह वाला यह आपका 180 degree हो जाएगा ओके यह आपका 180 degree हो गया ओके नेक्स जो बोला गया है एगेन थो टॉन्स 270 degree अंटी क्लोकाइज ओके तो अभी यह इसी direction में है तो यहाँ से जो कि है 270 degree अंटी क्लोकाइज खुमेगा तो पहले तो 180 degree का यहाँ पर हम देख लेते हैं तो 180 degree मतलब फिर उसी position में आ जाएगा तो उसी मैं से फिर 90 degree एड़ करने से क्या आ जाएगा जो कि आंटी क्लोकाइज तो इस direction में जाएगा इस तरीके से यहाँ पर आपका जाएगा तो यह आपका 180 हो गया तो 180 से प्लस 90 करने से यहाँ पर आपका इस direction में आ जाएगा तो यह आपका जो कि है रहेगा हम आपको दिखा देते हैं यह आपका रहेगा जो कि final इसका रहेगा इस direction में यह आपका अभी देख रहा है तो यहाँ पर आपका देख सेखते हैं in which direction he is facing now तो इस direction में यह face कर रहे है तो यह आपका कौन सा direction है यह आपका south है और यह आपका देख सेखते हैं west तो यह आपका south west direction हो जाएगा south west ओके फ्रेंड्स यह आपका south west हो क्या इसका जो कि आपका second answer होगा south west direction में अभी वो face कर रहा है option number यह इसका right answer है ओके दोस्तो नेक्स जो कि रहेगा find the missing term in the following series तो इसमें से जो कि आपका missing number है यहापर आप देखते हैं तो question mark दिया गया है इसमें आपका क्या होगा ओके तो दोस्तों यहापर आपको एक pattern देखना होगा जैसे कि 0 से यहापर आपका 4 हो रहा है ओके तो 0 से 4 तो यहापर आपका plus 4 है next जो कि आपका रहेगा 4 से 6 तो यहापर आपका plus 2 है उसके बाद जो कि आपका 6 से 3 तो यहापर आपका क्या हो जाएगा minus 3 तो plus 4 plus 2 minus 3 next जो कि आपका रहेगा 3 से 7 तो यहापर आपका plus 4 फिर यहापर आपका 7 से 9 से 6-3, तो यहाँ पर आप देख सेखते हो, प्लस 4, प्लस 2, माइनस 3, प्लस 4, प्लस 2, माइनस 3 से यह आपका चले रहा है, ओके, next होंकि यहाँ पर आपका रहेगा, 6 से यहाँ पर आपका क्या आजाएगा, प्लस 4 होगा, ओके, तो इसके बाद जो कि आपका question mark है, तो यहाँ पर हम 6, प्लस 4 करेंगे, तो यहाँ पर आपका 10 आजाएगा, तो यह आपका question mark में यहाँ पर आपका 10 आजाएगा, यह इसका जो कि आपका right answer होगा 10, ओके, तो दोस्तो नेक्स जो कि है, question number 8, जो कि complete it, इसको हम किस तरीके से complete करेंगे, January, November, Sunday, संडे से यहाँ पर आपका कौन सा रिलेशन होगा, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो फ्रेंट्स, November के बाद, ओके, तो November, December, January, ओके, तो इसके middle में, देख सेकतो, एक ही जो कि है, मन्त आ रहा है, तो इस तरीके से हम देखेंगे, तो यह आपका Sunday है, तो यहाँ पर हम Friday ले लेते है, Friday, Saturday, Sunday, तो इसके middle में भी एक आ रहा है, तो इस तरीके से एक relation यहाँ पर हम create कर रहे है, तो इसका जुकिए यहाँ पर हम option के साब से देखेंगे तो यह आपका Friday इसका आपका right answer है friends ओके ओके next question जुकिए question number 9 complete the following तो इसमें भी आपको complete करना है जैसे कि ओके next जुकिए मॉम से यहाँ पर कौँशा relation आएगा तो यहां पर हम जुकिए हुआ जलाते हैं तो यहाँपर आपका heat produce होता है तो wax को यहाँपर हम जलाएंगे तो क्या आजाएगा तो कि इसका जुकिए है light प्रकास यहाँ पर आपका होता है तो यहाँ यहां पर जो कि आपका right answer होगा option number भी जो कि light okay okay question number 10 है यह आपका एक coding का ही रहेगा if water is called food food is called tree tree is called sky sky is called wall okay तो यहां पर जो कि पूछा गया है which of the following grows a fruit जो कि fruit जो है किसमें बिकसिद होगा जो कि normally जो कि fruit जो है because tree में होता है but यहां पर जो कि आपका question में जो कि बोला गया है tree is called sky तो इसका जो कि आपका right answer हो जाएगा फ्रेंस यह आपका sky हो जाएगा ना कि tree होगा तो option number b इसका जो कि है say answer होगा sky friends ओके दोस्तों तो दोस्तों यह थो कि आपका class इसका जो कि आपको पीडिया जाए तो आप टेलिग्राम चनल पर जोन हो सेकते इसका लिंक हम आपको description में दे दिये हैं तो दोस्तों यह थो कि class आपको इस बीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंस लाइक कलीजिगा आपको दोस्तों के साथ जरूर शेर करिया यदि फ्रेंस आप हमारे चैनल पर ने हो चैनल को भी subscribe कलीजिगा तो thank you friends thank you for watching